अब Street food खाना किसको पसंद नहीं है? आज हम Street food की डिश बनाने वाले हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है और खाने में तो और भी टेस्टी है। आज हम बनाने वाले हैं gobi manchurian. एकदम Street food style बनाएंगे इसे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो gobi manchurian बनाने के लिए हमें पहले गोभी को उबालना पड़ेगा। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन लिया है, उसमें हम तीन से चार ग्लास पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद गैस का फ्लेम हाई करना है। पानी को पहले अच्छी तरह से उबाल लेते हैं। तो ढक के इसे उबलने देते हैं चार से पाँच मिनट के लिए। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे गोभी, जो मैंने इसके पीसेस किए थे वो इसमें डालेंगे। आप अपने हिसाब से पीसेस काट सकते हो, छोटे बड़े जैसे भी आपको चाहिए डाल सकते हो। तीन से चार मिनट इसे उबाल लेंगे। याद रखना इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, नहीं तो गोभी का भरता बन जाएगा। तीन से चार मिनट बहुत है इसके लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो ये हो चुके हैं। इसको निकाल देते हैं एक छन्नी में और इसका पानी ड्रेन कर लेते हैं। इसका पानी मैंने ड्रेन कर लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। अब एक घोल बना लेते हैं ताकि जो ये गोभी है वो अच्छे से फ्राई हो सके। एक छोटा बर्तन ले लें और उसमें डालेंगे थ्री टेबलस्पून मैदा, थ्री टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर से ये क्रिस्पी बन जाएंगे। आधा चम्मच पेपर और स्वाद अनुसार नमक। अब हल्का हल्का पानी डाल के इसे मिक्स करेंगे। ज़्यादा पतला नहीं बनाना इसे, जो हम घोल बना रहे हैं उसकी कोटिंग गोभी पे रहनी चाहिए, तभी ये खाने में अच्छे लगेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। अब इसमें डालेंगे गोभी जो हमने उबाल ली थी। इन सबको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप जो आपको करनी है, एक पैन या फिर एक कढ़ाई लेनी है, उसमें ऑयल डालना है गोभी फ्राई करने के लिए। जैसे ही ऑयल गर्म होता है उसमें ये गोभी डालेंगे। गोभी डालने से पहले आपको गैस का फ्लेम लो करना है, फिर गोभी डालना है। जितने गोभी इसमें डाल सकते हो डाल दो। डालते वक्त गोभी थोड़ी दूर ही डाल दो, नहीं तो ये एक दूसरे को चिपक जाएगी। अब आपको गैस का फ्लेम हाई करना है और इसे फ्राई करना है तब तक जब तक इसका कलर ब्राउन नहीं होता। बीच बीच में इसे पलटते रहना है ताकि सब साइड से ये फ्राई हो सके। आप देख सकते हो ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं। अब इन सबको मैंने एक प्लेट में निकाल दिया है। चलते हैं लास्ट प्रोसेस पे। मैंने यहाँ पे सेम पैन लिया है, इसका ऑयल मैंने निकाल दिया है। आप चाहे तो कढ़ाई भी ले सकते हो। थ्री टेबल स्पून ऑयल डालेंगे इसमें। जैसे ही ऑयल गर्म होता है उसमें जाएगा लहसुन बारीक कटा हुआ, फिर जाएगा इसमें एक प्याज बारीक कटा हुआ, फिर एक बड़ी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इन सबको मिक्स करेंगे अच्छे से।
आधा मिनट तक पकाएंगे इसे हाई फ्लेम पे। फिर इसके बाद जाएगा इसमें वन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। मिक्स करेंगे इसे भी अच्छे से। फिर इसके बाद जाएगा इसमें थ्री टेबलस्पून सोया सॉस और दो टेबलस्पून टोमेटो सॉस। मिक्स कर लेते हैं इसे भी अच्छी तरह से। आधा मिनट तक पकाएंगे इसे ताकि सॉसेस का कच्चापन है वो निकल जाए। हल्का सा पानी डालेंगे इसमें। यहाँ पे मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है। इस बैटर को हमें गाढ़ा बनाना है। कॉर्नफ्लावर में पानी डाल के मिक्स कर लेंगे और इसे डाल देंगे। मिक्स कर लेते हैं इसे भी। अब जो हमने गोभी फ्राई की थी वो जाएंगे इसमें। इसे भी मिक्स कर लेते हैं ताकि जो ये कोटिंग है वो गोभी पे आ सके। टॉस कर लेते हैं इसे। टॉस करने से ये अच्छी तरह से मिक्स होते हैं। टॉस करने के बाद गैस का फ्लेम करना है लो और इसके ऊपर डाल देते हैं धनिया। अगर आपके पास प्याज का पत्ता है तो वो डाल सकते हो, मेरे पास नहीं था इसलिए मैं धनिया यूज़ कर रहा हूँ। इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं। गार्निशिंग के लिए और थोड़ा धनिया डाल देते हैं इसके ऊपर। Street food style हमारे घर पे बनाई हुई gobi manchurian रेडी है। सो अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे कर देना ताकि मेरे आने वाली वीडियोस आप देख सको। सो मिलते हैं अगले एक और नई वीडियो के साथ, तब तक खाते रहिए और कुछ ना कुछ बनाते रहिए। Thank you.